नमस्कार दोस्तों, Rajasthan GK store YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 को लेकर कुछ नए अपडेट्स की जानकारी वीडियो में आगे हम आपको देने वाले हैं, जिसमें आपके द्वारा सबसे ज़्यादा जो मुझसे सवाल पूछा गया कि एग्ज़ाम लिखित परीक्षा पहले होगी या फिजिकल पहले होगा, तो वीडियो में आगे इस सवाल का कुछ हद तक मैं आपको जो ये आपका डाउट है वो मैं आगे वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। और इसी के साथ परीक्षा को लेकर जो दूसरा अपडेट है एग्ज़ाम सेंटर को लेकर, उसके बारे में भी वीडियो में आगे चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ आप बने रहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि सब क्या पहले लिखित परीक्षा होगी या पहले फिजिकल होगा, क्योंकि अभी हाँ, एक या दो दिन पहले हाँ, एक न्यूज़ आई थी कि जिसमें कुछ एक्सपर्ट्स का ये कहना था कि पहले फिजिकल लिया जाए फिर बाद में लिखित परीक्षा ली जाए, जिससे जिनको बाहर होना है वो पहले ही बाहर हो जाए ताकि उनको लिखित परीक्षा में शामिल ना करें। लेकिन ये फाइनल डिसीज़न नहीं था और फाइनल डिसीज़न अभी तक आया भी नहीं है। लेकिन मैं आपको कुछ इस तरह की कुछ इस तरह का प्रूफ आपको दिखाने वाला हूँ जिससे आपका ये डाउट काफ़ी हद तक क्लियर होने वाला है। तो सबसे पहले आप ये न्यूज़ देखिए, सेना भर्ती में अब दौड़ से पहले होगी लिखित परीक्षा। आप इस न्यूज़ को पूरा देखिए, थोड़ा धैर्य बनाए रखें। सेना भर्ती में अब जल्द बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। फिजिकल टेस्ट यानी दौड़ से पहले अब युवाओं को लिखित परीक्षा देनी होगी। नए पैटर्न में जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा पास करेगा उसे शारीरिक दक्षता परीक्षा फिजिकल टेस्ट में शामिल किया जाएगा। इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। एक अप्रैल के बाद ये प्रक्रिया लागू हो जाएगी। हालांकि ये न्यूज़ अदर स्टेट की है, लेकिन हमारा इससे क्या कनेक्शन है हम उस बारे में बात करते हैं। तो एक यहाँ आप देखिए, इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। एक अप्रैल के बाद ये प्रक्रिया लागू हो जाएगी। यानी यानी कि जिन एग्ज़ाम्स में पहले आपने पढ़ा होगा, जैसे B S F, C I S F, Delhi में दिल्ली कांस्टेबल पुलिस, इनमें पहले पहले फिजिकल होता था, उसके बाद रिटन एग्ज़ाम होता था। लेकिन अब इनमें भी केंद्र सरकार ने, इस न्यूज़ में आप देख सकते हैं, इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। एक अप्रैल के बाद यह प्रक्रिया लागू हो जाएगी। तो जिन जिन पुलिस भर्ती परीक्षाओं में पहले ये पैटर्न था, उनमें भी अब ये पैटर्न लागू होने वाला है। पहले लिखित परीक्षा होगी। तो आप आपका जो डाउट है वो इस न्यूज़ से क्लियर हो गया होगा, क्योंकि राजस्थान में भी यही चीज़ लागू रहेगी, क्योंकि अलग तो करने से रहा, क्योंकि ये चीज़ केंद्र सरकार इस चीज़ को अनुमति दे रहा है तो राजस्थान सरकार भी इसी चीज़ को फॉलो करेगी, वो कुछ अलग नहीं करने वाली, ऐसा मेरा मानना है और आप भी मेरी इस बात से सहमत होंगे। न्यूज़ में आगे आप देख सकते हैं, सेना के अधिकारियों के अनुसार लिखित परीक्षा के लिए सारे आवेदन जमा होने के बाद बैच वाइज ऑनलाइन लिखित परीक्षा की तारीख और समय तय किया जाएगा। सूचना भी सेना ऑनलाइन जारी करेगी। नई व्यवस्था से पेपर आउट होने की संभावना नहीं रहेगी। जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा में पास हो जाएंगे, सेना उनको दौड़ में शामिल होने के लिए आमंत्रित करेगी। भीड़ की पहले ही छंटनी के मकसद यह प्रयोग किया जा रहा है। अब तक दौड़, दंड बैठक और ऊंची कूद ऊंची कूद में बेहतर प्रदर्शन भर्ती की गारंटी माने जाते थे। ऐसे में रैली में आने वाली युवाओं की भीड़ को काबू करने के लिए सेना और सिविल प्रशासन को खासी मशक्कत करनी पड़ती थी। तो मैं एक बार फिर से आपको कहता हूँ कि इस न्यूज़ का हमारे एग्ज़ाम से कोई कनेक्शन, केंद्र सरकार ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दी है तो केंद्र में अगर ये प्रस्ताव फॉलो किया जाता है तो राजस्थान में भी इसी को फॉलो किया जाएगा। और जैसा कि इसमें क्लियर बताया गया है कि पहले फिजिकल होता था और फिर रिटर्न एग्ज़ाम होता था, लेकिन अब रिटर्न एग्ज़ाम होगा उसके बाद फिजिकल होगा। तो ये आप जो फिजिकल और लिखित परीक्षा का जो आपका डाउट है वो आप क्लियर कर सकते हैं। हालांकि राजस्थान पुलिस में अभी तक इस बारे में कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जारी नहीं की है और इससे पहले वीडियोस में मैंने भी आपको हाँ, यही जानकारी दी है कि पहले आपकी लिखित परीक्षा ही होगी, फिजिकल बाद में होगा, क्योंकि इतना अरेंजमेंट करना पॉसिबल नहीं है। एग्ज़ाम को जल्दी करवाना है, एग्ज़ाम को लेकर प्रेशर है डिपार्टमेंट के ऊपर, तो ये एक संभावना है और बाकी की सभी जानकारी और वो सब पुलिस डिपार्टमेंट के आदेश के ऊपर निर्भर करती है। हम केवल आपको एक अनुमान प्रूफ के साथ हम बताते हैं और वो काफ़ी हद तक वो सही रहता है। और इसी के बाद हम बात करते हैं एग्ज़ाम सेंटर को लेकर, तो उससे संबंधित न्यूज़ आप देख सकते हैं। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए हर थाना स्तर पर बन सकता है परीक्षा सेंटर। पुलिस मुख्यालय में हुई मीटिंग में हुआ मंथन। परीक्षा निरस्त होने के छः दिन बीते, अभी दिशा तय नहीं। तो सबसे पहली बात, जैसा कि ऑनलाइन एग्ज़ाम को निरस्त कर दिया गया है, सात मार्च से ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था और डिपार्टमेंट इस पर इसको लेकर काफ़ी सीरियस है और इसको लेकर वो सभी तरह से मतलब टेस्ट कर रहा है कि संभाग स्तर पर लिया जाए पेपर, जिला स्तर पर लिया जाए। तो अभी तक एग्ज़ाम रद्द होने के बाद अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं हुआ है, केवल इनका मंथन जारी है, जैसा कि न्यूज़ में आप देख रहे हैं। आगे न्यूज़ में आप देख सकते हैं, प्रदेश पुलिस में सिपाही बनने का सपना अभी युवाओं के लिए दूर की कौड़ी साबित हो रहा है। हैकरों के शिकंजे में फंसी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के निरस्त होने को छः दिन बीत गए, लेकिन अभी परीक्षा कराने के लिए पुलिस के अधिकारी कोई दिशा तय नहीं कर पाए हैं। और इसके पीछे का जो रीज़न यही है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम में अब किसी भी प्रकार की गलती हुई तो आप आपको पता है आगे क्या होने वाला है, क्योंकि विद्यार्थी पहले से ही इस चीज़ को लेकर काफ़ी निराश हैं, चुनावी माहौल है। तो अगर अब डिपार्टमेंट किसी भी तरह की गलती नहीं करना चाहता, नहीं करना चाहता, तो वो इस वजह से डिसीजन लेने में थोड़ा आ, सोच समझ के ये एग्ज़ाम का डिसीजन लेने वाला है, जिससे एग्ज़ाम में लेकर किसी भी प्रकार की कोई गलती ना हो। क्योंकि अगर अब इस बार गलती हुई तो 2018 में ये एग्ज़ाम पूरा होने वाला नहीं है, ये बात आप सभी जानते हैं। आगे न्यूज़ में आप देख सकते हैं, परीक्षा निरस्त होने के बाद सिर्फ एक बार एडीजी स्तर के अधिकारियों की मीटिंग हुई है, जिसमें सभी एडीजी के अनुभव और सुझावों का मंथन हुआ था। उस मीटिंग के बाद से अब तक तय नहीं हो सका है कि परीक्षा कैसे पूर्ण कराई जाएगी, जबकि इस परीक्षा में करीब पंद्रह हज़ार पदों पर होने वाली भर्ती को भी शामिल किया गया है। यानी कि पाँच हज़ार पाँच सौ पहले थे और पंद्रह हज़ार पदों को और बढ़ा दिया गया। वो सब जानकारी हम ऑलरेडी आपको दे चुके हैं। इस प्रकार बीस हज़ार छः सौ अस्सी लगभग पदों पर ये वैकेंसी होगी। और उसके बाद जो हाँ नई जानकारी जो सामने आई है, हर थाना स्तर पर बनेगा सेंटर। जानकारी के अनुसार पुलिस महानिदेशक की मीटिंग में सामने आया कि प्रदेश में करीब 860 थाने हैं। यदि थाना स्तर पर परीक्षा कराई जाए तो मॉनिटरिंग बेहतर तरीके से हो सकेगी, क्योंकि हर सेंटर पर कई पुलिसकर्मियों की निगाह होगी जो नकल प्रकरण को रोकने के लिए प्रयास करेंगे। ऐसे में परीक्षा सफल हो सकती है। और इस बारे में आप सभी को क्या लगता है कि थाना स्तर पर ये परीक्षा ली जाएगी तो पेपर क्या सही तरीके से हो पाएगा? और इस, इस बारे में प्लीज़ आपकी जो भी राय है कमेंट्स के माध्यम से सभी के साथ आप शेयर करें। तो कुल मिलाकर अभी तक ये निर्णय नहीं हो पाया कि एग्ज़ाम को कैसे करवाना है, और आगे के अपडेट का आप इंतज़ार कीजिए कि एग्ज़ाम के पहले लिखित परीक्षा होगी और फिजिकल होगा। और मेरी राय में आप यही मान के चलिए, पहले आपकी लिखित परीक्षा ही होगी, फिजिकल आपका बाद में होगा। लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा, मैं हमेशा आपसे यही कहता हूँ कि जब तक डिपार्टमेंट के द्वारा कोई आदेश जारी नहीं किया जाता, मैं आपको हमेशा यही कहता हूँ कि ये संभावना है, क्योंकि मैं श्योर आपको बिल्कुल नहीं बोल सकता। आप समझ सकते हैं मेरी इस बात को, मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ। तो आगे के अपडेट के लिए डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट जब जारी करेगा आदेश, हम तभी उसको हंड्रेड परसेंट मानेंगे। लेकिन मैं आपको काफ़ी हद तक आपका मैं डाउट क्लियर करने की कोशिश करता हूँ कि ये स्थिति बनने वाली है और लगभग वो स्थिति बनती भी है। और इसी के साथ हैकरों समेत सत्ताईस अभ्यर्थी अभ्य परीक्षार्थियों को जेल, अभी बीस की तलाश जारी। तो वो सब जो नकल के मामले हुए हैं उनमें इतने अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया है, अभी इनकी तलाश जारी है।
और बाकी सब जानकारी वही है। और पहले लिखित परीक्षा और फिजिकल के बारे में स्टार्टिंग में हमने आपको जानकारी दी है और उम्मीद करते हैं आप मेरी इस जानकारी से संतुष्ट होंगे। अगर फिर भी आपको किसी भी तरह का डाउट लगता है तो प्लीज़ कमेंट्स के माध्यम से आप शेयर कीजिए ताकि हम उस पर आगे आने वाले वीडियोस में हम आपसे चर्चा कर सकें। और आप अपनी तैयारी बिल्कुल जारी रखिए दोस्तों। एग्ज़ाम जल्द होगा, जैसे ही अब इंतज़ार केवल इतना सा है क्योंकि मीटिंग में एक बार इनका फैसला होता है कि एग्ज़ाम हमें किस प्रकार से करवाना है, संभाग स्तर पर करवाना है, जिला स्तर पर करवाना है, उसके बाद तेज़ गति से कार्य होगा इस भर्ती में, क्योंकि आगे से पूरा प्रेशर है, क्योंकि और डिपार्टमेंट इस एग्ज़ाम में अब किसी भी प्रकार की गलती नहीं करना चाहता। अगर एक भी गलती हुई तो ये परीक्षा 2018 में पूरी नहीं होने वाली है, तो इसीलिए वो सोच समझ के इस भर्ती को लेकर निर्णय करेगा। और आगे के ऑफिशियल अपडेट के लिए आप जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट जारी किया जाएगा डिपार्टमेंट के माध्यम से, चैनल के माध्यम से आपको सूचना दी जाएगी। धन्यवाद।